Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 752 है UPPCS के लिए। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर सात सौ बावन तक पहुँच सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिस करेंगे ज्योग्राफी से रिलेटेड प्रश्नों पर। तो क्वेश्चन नंबर वन है, विश्व के निम्नलिखित प्रदेशों में से किसमें खट्टे रसीले फलों का उत्पादन बहुत विकसित है? मानसूनी प्रदेश, उष्णकटिबंधीय उच्च भूमि प्रदेश, भूमध्य सागरीय प्रदेश या भूमध्य रेखीय प्रदेश। खट्टे रसीले फलों का उत्पादन सबसे ज़्यादा है मेडिटेरियन में, यानी भूमध्य सागरीय प्रदेश। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो भूमध्य सागरीय प्रदेशों में खट्टे रसीले फलों का उत्पादन बहुत विकसित है और भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश को उपोष्ण कटिबंधीय शुष्क ग्रीष्म जलवायु प्रदेश भी कहा जाता है। नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन सा फल उष्णकटिबंधीय नहीं है? आम, नारियल, सेब और काजू। देखिए, जिन क्षेत्रों में प्रदेशों में उगाए जाते हैं, अगर उनके बारे में भी याद किया, सोचा, तब ये प्रश्न करेक्ट हो जाएगा। उष्णकटिबंधीय आम कहाँ पर? नॉर्थ इंडिया में तो खूब होता है। नारियल तमिलनाडु हो गया, कर्नाटक, केरल, गुजरात के कुछ प्रदेश। सेब जो है वो कहाँ पे मिलता है? शीतोष्ण कटिबंधीय है, ठीक है। हिमाचल में मिलेगा, उत्तराखंड के कुछ क्षेत्रों में मिलेगा, जम्मू में मिलेगा, तो यही होगा। बाकी काजू लेटेराइट मिट्टी में, काजू टेपिकोया लेटेराइट मिट्टी में होते हैं सब उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में। महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी ही होगा। तो सेब की खेती जो है उपोष्ण एवं शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु प्रदेशों में की जाती है, ना कि उष्ण कटिबंधीय प्रदेशों में। नंबर थ्री पर आ जाइए, विश्व में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? और प्रश्न इस तरह से ही पूछा जा सकता है कि विश्व में भारत नारियल के उत्पादन में कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है भारत। पहले पर कौन है? पहले पर है इंडोनेशिया। तो खाद्य एवं कृषि संगठन के सांख्यिकी विभाग के वर्ष 2019 के आंकड़ों के अनुसार इंडोनेशिया विश्व में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और दूसरा स्थान रखता है फिलीपींस और भारत है तीसरे स्थान पर। नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश चुकंदर से चीनी तैयार करता है? चुकंदर से चीनी तैयार करता है यूक्रेन। तो यूक्रेन में लगभग संपूर्ण चीनी जो है चुकंदर से ही तैयार की जाती है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा देश गेहूं और चावल दोनों का संसार का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? गेहूं चावल सबसे ज़्यादा होता है इस देश में, किसमें? भारत में नहीं, चीन में।
तो खाद्य एवं कृषि संगठन के सांख्यिकी विभाग के वर्ष 2019 के आंकड़े के अनुसार विश्व में गेहूं एवं चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो चीन है। देखिए ये जो आंकड़े हैं ये दो तीन सालों में एक बार आते हैं, ठीक है, तो उन्नीस को आधार मानिए अभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। विश्व का धान जीन बैंक स्थित है कहाँ पर? विश्व का धान जीन बैंक स्थित है फिलीपींस में। तो अंतर्राष्ट्रीय धान जीन बैंक कॉमा अंतर्राष्ट्रीय धान शोधन संस्थान फिलीपींस में स्थापित किया गया है। नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में छोटे क्षेत्रों में अधिक मानव श्रम की आवश्यकता होती है? बताइए किस क्षेत्र में छोटे क्षेत्रों में मानव मानव श्रम की अधिक आवश्यकता होती है? ये तो बागवानी में ही होगी, ठीक है, व्यापारिक बागवानी में। तो व्यापारिक बागवानी खेती में अन्य की अपेक्षा अधिक मानव श्रम की आवश्यकता होती है। चाय तथा कॉफ़ी आदि की कृषि के लिए जो है निरंतर रखरखाव भी जरूरी है और इसके लिए इस क्षेत्र में अधिक लोगों की ज़रूरत पड़ती है और धन भी अधिक लगता है उसी से रिलेटेड। फिर क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन एक चलवासी कृषि नहीं है? चलवासी कृषि नहीं है। देखिए झूमिंग तो है चलवासी कृषि, चेना भी है, ठीक है, और मिल्पा भी है। ये झूम के ही अलग अलग नाम है अलग अलग प्रदेशों में। यहाँ फेजेंडा नहीं है, फेजेंडा जो है कॉफ़ी के बागान है ब्राज़ील में। तो फेजेंडा चलवासी या झूमिंग कृषि नहीं है, ठीक है। देखिए फेजेंडा जो है कॉफ़ी के बागान है, वो कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में, साउथ अमेरिकी महाद्वीप में। और देश का नाम अगर पूछ लिया है तो ब्राज़ील में कॉफ़ी के बागानों को फेजेंडा कहते हैं। नंबर नौ पर आ जाइए। मौका कॉफ़ी कहाँ उगाई जाती है? मौका कॉफ़ी उगाई जाती है, एशियन कंट्री है वो, तो साउथ अमेरिकन है दोनों, अर्जेंटीना और ब्राज़ील, इनको हटा दीजिए। इराक भी नहीं है, ठीक है, यमन हो जाएगा, इराक और यमन में से यमन। तो मौका काफ़ी जो है यमन में उगाई जाती है और मौका नामक बंदरगाह से निर्यात के कारण इसका नाम मौका पड़ा। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए एक पौधा जिसमें नाइट्रोजन की कमी है, छोटे कद का विकास, हल्के हरे और पीले रंग की पत्तियों जैसे लक्षण को दर्शाएगा अपने अंदर, और पौधों में नाइट्रोजन जो है हरी पत्ती के विकास के लिए जिम्मेदार होता है।
बिल्कुल, पौधों में नाइट्रोजन हरी पत्ती के विकास के लिए आवश्यकता आवश्यक होता है। और एक पौधा जिसमें नाइट्रोजन की कमी है, छोटे कद का विकास, हल्के हरे और पीले रंग की पत्तियों जैसे लक्षण दर्शाएगा। हल्की हरी तो पत्तियां इसलिए हो जाएंगी क्योंकि पीलापन आ जाएगा उसमें। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो नाइट्रोजन पौधों के विकास के लिए परम आवश्यक है। यह पौधों की कोशिका और ऊतकों के निर्माण के लिए आवश्यक तत्व है। नाइट्रोजन की कमी से पौधों का जो विकास है वो अवरुद्ध हो जाता है, पत्तियां मुरझा जाती हैं और पीली पड़ जाती हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। चाय के पौधों को उच्च ह्यूमस युक्त उर्वर मृदा की आवश्यकता होती है और किसी भी अफ्रीकी देश में चाय बागान ही नहीं है। क्यों, केन्या, तंजानिया, युगांडा में नहीं है क्या? देखिए ये कहना तो सरासर गलत है, दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत है, पहला वाला सही है। तो बीसवीं शताब्दी के बीसवीं शताब्दी में पूर्वी अफ्रीका में केन्या, तंजानिया और युगांडा जो है चाय के प्रमुख उत्पादक बन गए। तो यह कहना गलत है बिल्कुल कि अफ्रीकी देशों में चाय के बागान नहीं है। देखिए इंपॉर्टेंट है, चाय के पौधों के विकास के लिए क्या-क्या चीज़ आवश्यक है। एक तो ढलान युक्त उच्च भूभाग वाला क्षेत्र होना चाहिए जिसमें मिट्टी की गहराई जो है वो पर्याप्त हो और मिट्टी का पीएच मान साढ़े चार से साढ़े पाँच के मध्य होना चाहिए। जैव पदार्थ जैसे कि ह्यूमस बीस प्रतिशत से अधिक होना चाहिए। वर्षा भी अधिक चाहिए लेकिन पानी रुकना नहीं चाहिए, ठीक है। ढलान युक्त मिट्टी होनी चाहिए जैसे कि पहाड़ी क्षेत्रों में होती है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। पाटजोल निम्नलिखित में से क्या है? पाटजोल मिट्टी है लेकिन कैसी? कोणधारी वन प्रदेशों में पाई जाने वाली शुष्क प्रदेशों की मिट्टी, अत्यधिक उर्वर जलोढ़ मृदा। देखिए कोणधारी शंकुधारी प्रदेशों की मतलब टुंड्रा प्रदेश, ए हो जाएगा इसका आंसर। तो पाटजोल मिट्टियां जो है मुख्यतः उत्तरी अमेरिका और यूरेशिया में साठ डिग्री उत्तरी अक्षांश के उत्तरी टेंगा वन, सॉरी टेंगा टुंड्रा नहीं है, कि टेंगा यानी शंकुधारी और कोणधारी प्रदेशों में पाई जाती है। शंकुधारी या कोणधारी एक ही बात है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से अल्फा अल्फा क्या है? अल्फा अल्फा एक जनजाति नहीं है, कोई नगर नहीं है, यह एक प्रकार की घास प्लांट है। तो देखिए अल्फा अल्फा मटर परिवार का फूल देने वाला एक पौधा है जिसकी खेती जो है एक महत्वपूर्ण चारे की फसल के रूप में की जाती है। यह दक्षिण एशिया में लुर्सन घास के मैदान के रूप में जाना जाता है। तो घास है एक। ये प्रश्न पूछा गया था दो हज़ार पंद्रह में एम पी पी सी एस में कि अल्फा अल्फा क्या है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक चाय में नहीं पाया जाता? देखिए चाय में जो पाया जाता है वो है कैफीन, टेनिन और पॉलीफेनॉल्स। मॉर्फिन अगर इतनी आसानी से चाय में मिल जाता तो चाय बहुत महंगी आती, ठीक है। इसके लिए अफीम में पाया जाता है, अफीम के पौधे में, जिसको पोस्ता या पोस्त भी कहते हैं। तो चाय का प्रयोग सबसे पहले जो है चीन में एक चिकित्सकीय पेय के रूप में हुआ था। चाय में थिनाइन, कैफीन, पॉलीफेनॉल्स, टेनिन और थियोब्रोमाइन, थियोफाइनिल आदि तत्व जो है पाए जाते हैं। मॉर्फिन नहीं पाया जाता चाय में, मॉर्फिन अफीम या पोस्त या पोस्ता में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। सैक्रामेंटो सान जोवाक्सिन घाटी जो अमेरिका में अंगूर और खट्टे फलों यानी सिट्रस फलों के उत्पादन के लिए विख्यात है, अवस्थित है कहाँ पर? कोलंबिया, मैक्सिको, अलास्का या कैलिफोर्निया। सैक्रामेंटो सान जोवाक्सिन घाटी जो अमेरिका में अंगूर और सिट्रस फलों के उत्पादन के लिए विख्यात है, कैलिफोर्निया में अवस्थित है। तो सैक्रामेंटो सान जोवाक्सिन घाटी संयुक्त राज्य अमेरिका के जो है कैलिफोर्निया राज्य में अवस्थित है और यह घाटी विश्व भर में अंगूर और सिट्रस फलों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, यानी खट्टे फलों के लिए। तो ये पंद्रह प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।